हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो यार, दिख रहा होगा तुम लोग को लाइक का बटन दिख रहा है ना, तो दबा दो, दबा दो उसे। तो लाइक करने के बाद तुम लोग comment कर देना और comment के बाद वीडियो को शेयर कर देना। चलो आ जाते हैं टॉपिक में। और तुम लोग देख चुके होगे पिछला एपिसोड, और पिछले एपिसोड में हमने कर दी थी फाइट एंड। तो जो पिछला एपिसोड था मैं थोड़ा सा तुम लोग को रिवाइज करा देता हूँ ताकि तुम लोग को पता हो कि हुआ क्या था। तो हुआ ऐसा था कि जो ये मोरो होता है अपने खतरनाक अटैक के साथ जोयान को परेशान करना शुरू कर देता है, लेकिन तुम सभी लोग को पता था कि जोयान इन सभी का बाप है। जोयान यहाँ पे इसके अटैकों को इग्नोर मारते हुए इसे ही बुरी तरीके से पेलना शुरू कर देता है। बिल्कुल सही, इस बंदे ने यहाँ पे अपने अटैक निकाले थे और स्प्लिट निकाली थी। बदले में ये जोयान को कह रहा होता है कि चल बे चूती है, तुझे क्या लगता है कि ऐसे ही कोई ऐरा गहरा इंसान आके मुझे हरा देगा? जो देखकर जॉन कहता है अबे जान अबे चूती है, तुझे क्या लग रहा है कि मैं ऐरा गहरा इंसान हूँ? और जॉन अपनी फ्लेम अनलेस करता है। जॉन की फ्लेम को देखकर एल्डर भी कांप गए थे कि बहन का घोड़ा ये कैसे हो सकता है, हमारी सूखी हड्डियों में जंग लग चुका है लेकिन हमने कभी भी ये फ्लेम नहीं देखी, ये अचानक कैसे अपीयर हो सकती है? जिसके बाद हम देखते हैं जॉन अपनी फ्लेम का यूज करके बड़ी आसानी से इस बंदे की लगा देता है लंका। हालांकि जॉन को मेहनत पड़ी थी लेकिन पहले के कंपैरिजन में थोड़ा कम। देन हम देखते हैं कि इस फाइट के एंड होने के बाद जो जियोलिन होता है, आई मीन लिन जुआन होता है, है ना, लिन जुआन नाम था एल्डर का, और बाकी सभी लोग यहाँ तक कि यूनर जोयान की काफ़ी तारीफ करते हैं। लेकिन एल्डर ने यहाँ पे जॉन को अलर्ट करते हुए कहा था, भाई हालांकि तुमने इन्हें पेल दिया है लेकिन ये सभी लोग काफ़ी सनकी लोग हैं, ये बदला जरूर लेंगे। जो देखकर जॉन ने कहा था कि जब तक जब तक ये मेरे को नहीं छेड़ते एल्डर तब तक मैं इनको नहीं छेड़ेगा, लेकिन अगर एक बार इन्होंने मेरे को छेड़ दिया मैं किसी को नहीं छोड़ेगा। जो देखकर लिन जुआन ने कहा था ठीक है भाई, जैसी तेरी मर्जी। इसके बाद वीडियो मैंने शायद वहीं एंड कर दिया था या कुछ आगे पीछे रहा होगा, जहां हमने जियो जियो को देखा था जो ब्रेक थ्रू करने के लिए चली गई थी और उसका ट्रेबुलेशन स्टार्ट हो गया था। तो अब आ जाओ देख लेते हैं कि क्या जियो जियो अपने ट्रेबुलेशन को पास कर पाएगी। तो एपिसोड शुरू होता है जस्ट वहीं से। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग के अंदर हम देख सकते थे कि सभी लोग काफी उदास होते हैं और यहाँ पे जियो जियो के लिए प्रे कर रहे होते हैं कि वो इस ट्रेबुलेशन को क्रॉस कर पाए। हालांकि जब जियो जियो ने सोचा होता है कि ये जो ट्रेबुलेशन क्लाउड है ये कंप्लीट हो चुके हैं, तभी हम देखते हैं कि आसमान में जो क्लाउड होते हैं उनका कलर एक बार फिर से चमकते हुए ब्राइट येलो हो गया होता है और थोड़ी देर के बाद तेजी से फैलना भी शुरू हो गया था। इस बदलाव को देखकर सभी लोग हैरान हो गए होते हैं। जियो जियो चाहे कितने भी इडियट तरीके से हरकत क्यों ना करे, वो भी जानती थी कि यहाँ पे जो ट्रेबुलेशन है वो काफी ज्यादा खतरनाक होता जा रहा है। हर कोई अपने दिल में था जो था ब्लेसिंग और प्रे कर रहा होता है जियो जियो के लिए, लेकिन यहाँ पे सभी के दिल कसकर जकड़े हुए होते हैं। अपने मास्टर जो होते हैं वो अपनी चेली को देखकर काफी घबराए हुए होते हैं और बड़बड़ाते हुए कहते हैं जियो जियो। उनके पास जियो जियो को बचाने के लिए और इस ट्रेबुलेशन को क्रॉस कराने के लिए कोई भी तरीका नहीं था। हालांकि मास्टर तुरंत ही आगे की तरफ चले जाते हैं ये सोचते हुए कि वो जियो जियो को बचाने के लिए जो कुछ हो सकेगा करेंगे। लेकिन तभी अचानक जियो चैन पीछे से अपने मास्टर को पीछे खींचते हुए कहते हैं, याओ चैन, आप क्या चाहते हैं कि जियो जियो मर जाए? अगर आप अंदर जाते हैं तो ट्रेबुलेशन क्लाउड की पावर निश्चित तौर पर बढ़ जाएगी, जिससे न केवल आपकी लाइफ जाएगी बल्कि जियो जियो के जिंदा रहने के भी चांसेस घट जाएंगे। इसीलिए आपको यही रहना चाहिए। मुझे पता है कि आप जियो जियो को ऐसी हालत में नहीं देखना चाहते, लेकिन फिर भी मुझे भी अपने क्लेन के डिसेंडेंट की फिक्र है। आखिरकार मैं उसका एंसेस्टर हूँ और मैं आपसे कम चिंतित नहीं हूँ, लेकिन हम चाहकर भी यहाँ कुछ नहीं कर सकते। चुपचाप देखते रहने के अलावा हमें आगे नहीं बढ़ना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि यह छोटी लड़की हमें सरप्राइज जरूर कर देगी। ब्लड एक्स जियो चैन की बात को सुनकर अपने जो मास्टर होते हैं वो थोड़ा सा सपने से जागते हैं। उन्हें पता था कि उन्होंने जीवन में कभी भी बेवकूफी भरा काम नहीं किया, लेकिन इस बार उनकी जो हरकत थी वो एकदम बेवकूफी भरी थी। वो मन में बड़बड़ाते हुए कहते हैं, मुझे पता है जियो जियो, तुम इसे जरूर सक्सेसफुली क्रॉस कर पाओगी। मुझे तुम पर विश्वास है। तुम भी एक ऐसी पर्सन बन सकती हो जो अपने फादर्स की तरह मिरेकल करना पसंद करती है और लोगों को सरप्राइज करना भी। हालांकि हर कोई यहाँ पर ब्लेस कर रहा होता है, आई मीन प्रे कर रहा होता है, लेकिन ये जो ट्रेबुलेशन क्लाउड था इनका पावर कंटिन्यू बढ़ता जा रहा होता है। जैसे जैसे टाइम बीत रहा होता है क्लाउड का कलर चार कलर का हो गया होता है, ग्रीन, एज्योर, ब्लू और पर्पल। ऐसा लग रहा था ये क्लाउड अपने आप में पूरा का पूरा रेनबो बनना चाहता है। और ब्लड एक्स जियो चैन इसे देखते हुए कहते हैं, सेवन कलर ट्रेबुलेशन क्लाउड। उन्होंने जैसे रिएक्ट किया होता है ऐसे लग रहा था जैसे उन्होंने ऐसी कोई चीज ही देख ली जो कभी एग्जिस्ट ही नहीं करती। वो तुरंत ही कहते हैं ऐसा कैसे हो सकता है। दूसरा बाकी के सभी लोग भी जियो चैन की तरफ देखते हुए कहते हैं, साले तू दस हजार साल पहले जो यान का एंसेस्टर था, तो एंसेस्टर जियो जुआन के साथ जिंदा था। तूने तो बोला था साले सिक्स कलर होते या सेवेंथ कलर कहाँ से आ गया? हमसे झूठ बोलता है, हमको बेवकूफ बना रहा है, हमको पता नहीं है। तो तभी जियो चैन भी रिएक्ट करते हुए कहता है, वो वो हम, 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 मुझे भी हर एक चीज थोड़ी पता हो सकती है, जितना पता था उतना बता दिया, आउट ऑफ सिलेबस हो गया तो देखते हैं ना क्या है, मैं समझते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं, मुझे अब तक तो जो पता था वो निर्वाणा टेबुलेशन केवल सिक्स कलर के साथ होता था, तो ये कोई और एक्स्ट्रा कलर कैसे हो सकता है? जिसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं, मुझे लगता है कि ये मिथ में मौजूद legendary seven colour cloud tribulation है। जो देखकर अपने मास्टर अपनी चेली की फिक्र करते हुए कहते हैं, क्या सेवन कलर क्लाउड ट्रेबुलेशन, ये क्या होता है?
जो देखकर जो क्या कहते हैं जियो चैन होते हैं वो तुरंत ही कहते हैं मेरी कैलकुलेशन अगर सही है तो जियो जियो केवल पंद्रह साल की होनी चाहिए, है ना? अगर आप पूरे कॉन्टिनेंट को भी देखें तो भी हमारा जियो क्लेन सबसे रिच और स्ट्रॉन्ग प्लेस रखता है। साथ ही जो जियो जियो के लेवल तक पहुंच पा रहे हैं वो जियो क्लेन में भी ऐसे लोग हैं जिनकी एज लगभग तीस साल से ज्यादा है, लेकिन जियो जियो ने काफी कम एज के अंदर इसे अचीव कर लिया जो बहुत से लोग हासिल नहीं कर पाते। इसीलिए जब वो डाउडी बन गई तो कहा जा सकता है कि हेवन को भी उससे जेलेसी महसूस हो रही है, इसीलिए उसे सबसे strong legendary seven colour cloud tribulation को झेलना होगा। जो देखकर मास्टर तुरंत ही कहते हैं हेवन की माँ की आंख मेरी चेली से क्यों जेलस हो रहा है? अगर मेरी चेली को कुछ भी हुआ मैंने हेवन की फाड़ देनी है पिल रिफाइन कर करके। यहाँ पे अपने जो मास्टर होते हैं उनको सिर्फ अपनी चेली की फिक्र थी, बाकी किसी चीज की नहीं। तभी जिया तुरंत ही कहती तो क्या वास्तव में हेवन हमारी छुटकी से जेलिसी फील कर रहा है? हाँ तो तू कौन सी बड़ी है बे, तू खुद तो छोटी सी पिचकी सी लड़की थी ये, पिद्दी सी, उसको छुटकी बोल रही है। तभी जियो चैन कहते हैं एक सेकंड रुको रुको मैं समझाता हूँ, इसे इस तरीके से समझा जा सकता है। ये जो कलरफुल क्लाउड है वो शायद ही कभी दिखाई दिए हैं, लेकिन एक चीज, ये जब भी दिखाई दिए तो एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंटेड पर्सन अपीयर हुआ दुनिया में। ये जो कलरफुल क्लाउड्स हैं ये काफी पावरफुल हैं, लेकिन जब तक जियो जियो इसे पार कर सकती है ये कहा जा सकता है कि जियो जियो हेवन को सप्रेस करने की पावर होल्ड करेगी। लेकिन अगर जियो जियो फेल होती है तो इसका मतलब है डेथ। इसलिए वो जिंदा रह सकती है या नहीं अब ये केवल उस पर डिपेंड करता है। यहाँ पे जियो जियो की नजर अभी भी इन बातों पे नहीं, क्योंकि उसने सुना ही कुछ नहीं था, बल्कि क्लाउड पर होती है, भौहें सिकुड़ी हुई होती है और वो धीमी आवाज में बुदबुदाते हुए कहती है फादर मुझे प्रोटेक्ट करो। और आसमान के जो सात कलर के क्लाउड होते हैं वो भयानक दबाव शो करते हैं, ऐसा दबाव जो सभी को सरेंडर करने के लिए मजबूर कर दे, जिसे वर्ड से एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता था। हालांकि सेवन कलर ट्रेबुलेशन क्लाउड का सामना करते हुए जियो जियो का चेहरा पीला पड़ गया होता है, क्योंकि शायद इतना स्ट्रॉन्ग दबाव तक उसने कभी भी बर्दाश्त नहीं किया था। यह उसके लिए असहनीय हो रहा होता है। यहाँ तक कि जियो जियो ने अपनी बॉडी में अपनी कुई को नदी की तरह बहाना शुरू कर दिया था और इस प्रेशर से खुद को बचाने की कोशिश करना शुरू कर दिया था। साथ ही एक कलरफुल क्लाउड कुछ ऐसा था जो पूरे डुकी कॉन्टिनेंट में पहले कभी दिखाई नहीं दिया और वास्तव में यह आज सबके सामने था। जियो जियो का चेहरा अब लाल हो चुका होता है और वो इस पावरफुल स्टॉर्म का सामना कर रही होती है। लेकिन अगर जियो जियो को पता होता कि इस टेस्ट की कीमत कितनी बड़ी है तो शायद वो निश्चित तौर पर काफी ज्यादा डर जाती। हालांकि वो यहाँ पे इस स्टॉर्म से लड़ने के लिए तैयार थी, लेकिन बैड लक था कि वो नहीं जानती कि अगर वो फेल हुई तो उसकी डेथ उसके सामने होगी। यहाँ पे जियो जियो की बॉडी में एक व्हाइट लाइट साइन होती है और अचानक ही थंडर स्ट्राइक होती है और सेवन कलर के क्लाउड अपनी एनर्जी को इकट्ठा करते हुए लगभग दस फुट मोटी सिल्वर स्नेक या सिल्वर ड्रैगन को जो सात कलर के साथ साइन हो रही थी उस जगह पर अटैक करती है जहां जियो जियो होती है। ये सिल्वर थंडर स्नेक जहां से भी गुजरे होते पूरा स्पेस कांप रहा होता है। साथ ही इनकी जो स्पीड थी वो बेहद तेज होती है, यहाँ तक कि जिस मूवमेंट पर इन्होंने अटैक किया था पहले ही जियो जियो की दूरी को ये टेलीपोर्ट करते हुए कवर कर चुके होते हैं और जियो जियो के सामने सौ फीट की कम की दूरी के अंदर आ चुके होते हैं। आसमान के नीचे आ रहे इन सिल्वर थंडरबोल्ट को देखते हुए जियो जियो का गोरा चेहरा सीरियस हो गया होता है। उसका पीला पतला राइट हैंड अचानक ही इन सिल्वर स्नेक की डायरेक्शन पे आता है। जैसे ही ये सिल्वर स्नेक जियो जियो के पास पहुंचने वाला होता है, जियो जियो के एक हाथ की लहर के साथ एक कोल्ड वेव अटैक इस सिल्वर स्नेक के सामने आता है। ये जो वेव होता है लगभग एक फुट लंबा होता है, पूरा काला और चमकदार। जैसे ही एक फुट लंबा वेव यहाँ पे अटैक करता है तो यहाँ पे इसे पकड़ते ही जो जियो की बॉडी से निकलने वाला और अभी अचानक ही बदल गया होता है। जो जियो की बॉडी से इस टाइम पे काफी भयंकर फाइटिंग कोई रिलीज हो रही थी जो इन सिल्वर स्नेकों को तेजी से डिस्ट्रॉय कर रही होती है। जैसे ही दोनों अटैक एक दूसरे से टकराते हैं इनका फ्लैक्चुएशन चारों तरफ फैल जाता है। तभी जो जियो तुरंत ही कहती है नाइन कलर टुओटियान। माँ की पूजा ये होता क्या है टुओटियान, जो भी है टुओटियान। जियो जियो के मुंह से जैसे ये कोल्ड वॉइस निकलती है, इसके एंड होते ही जियो जियो की बॉडी से खतरनाक पावर रिलीज हुई थी, जैसे मानो उसकी बॉडी एक फाइटिंग सी में बदल चुकी हो, आई मीन फाइटिंग क्वी के सी में बदल चुकी हो। जियो जियो का फाइटिंग क्वी सी तुरंत ही एक्टिवेट हो चुका होता है और उसकी बॉडी में नाइन कलर साइन होने लगते हैं और देखते ही देखते nine colour heaven swelling python अपनी अट्रैक्टिव बॉडी के साथ हवा में अपेयर हो गया होता है। जैसे ही जो जियो की बॉडी से नाइन कलर जगमगा रहे होते हैं, ऐसा लग रहा होता है ये चलती फिरती मिल्की वे है। साथ ही यहाँ पे जो ऑरा निकल रहा था ये जियो जियो का नहीं बल्कि nine colour having swelling python का था, जो एकदम भयंकर डिवोरिंग पावर शो कर रहा होता है। ऐसी डिवोरिंग पावर जो कि ये शो कर रहा था कि मानो वो इन सेवन कलर ट्रेबुलेशन क्या था भाई ये क्लाउड इन्हें ही स्वेलो कर लेना चाहता हो। और जिस टाइम पे ये nine colour having swelling python उस सिल्वर थंडर बोल्ट से जाकर टकराता है, पूरे स्पेस में लहरें फैलने लगती हैं और एयर वैक्यूम वैक्यूम भी चारों तरफ फैलने लगता है और ब्लास्ट की आवाज एक के बाद एक आने लगती है। आसमान में nine colour having swelling python काफी धुंधला हो गया होता है, लेकिन यह अभी भी काफी कलरफुल दिख रहा था। हालांकि ये nine colour having swelling python था, लेकिन प्रेजेंट टाइम पे ये जो पाइथन था सनलाइट के बजाय मोमबत्ती की तरह दिख रहा था, जो किसी भी टाइम पे गायब हो सकता था। दूसरी तरफ सभी लोग ये देखकर काफी ज्यादा रिलैक्स फील करते हैं, यहाँ तक कि सबके दिलों में अटका हुआ पत्थर धीरे धीरे नीचे गिरता और वो अपनी एक लंबी सांस छोड़ते हैं कि जियो जियो ने कम से कम फर्स्ट रेवलेशन को तो क्रॉस किया। हालांकि उसकी हालत ज्यादा अच्छी नहीं थी, लेकिन फिर भी उसने फर्स्ट रेवलेशन को झेल लिया था। यहाँ पे जियो चैन और मास्टर याओलाओ खुद को थोड़ा पीछे खींचते हैं। उन्होंने देखा था कि पहले ट्रेबुलेशन की पावर इतनी खतरनाक थी तो आगे के आने वाले ट्रेबुलेशन कितने खतरनाक होंगे। और उन्हें पता था कि जब सात की सातों थंडर समाप्त होंगी तभी ये ट्रेबुलेशन क्रॉस माना जाएगा। हालांकि फर्स्ट को रोकने के बाद 3000 फीट का जो ये रंगीन ट्रेबुलेशन क्लाउड होता है आसमान में और गुस्से में गूंजने लगता है और उससे और गड़गड़ाहट की आवाजें आने लगी होती है जो किसी की भी फाड़ने के लिए काफी थी, कान की झिल्ली फाड़ने के लिए काफी थी। गड़गड़ाहट की आवाज के साथ ही ऐसी अतुलनीय पावर जो भयंकर सिल्वर स्नेक के साथ सात कलर के ट्रेबुलेशन को लेकर उतरने लगती है, जैसे मानो वो जियो जियो को पूरी दुनिया से ही मिटा देना चाहती हो। इस बार का जो स्नेक होता है वो पिछली बार के कंपैरिजन में थोड़ा बड़ा था और इसके गुजरते इसने स्पेस कांप रहा होता है, मानो जैसे स्पेस टूट जाएगा। साथ ही सेकंड ट्रेबुलेशन की पावर फर्स्ट के कंपैरिजन में दो गुनी हो चुकी होती है और जियो जियो ने पहले ही फर्स्ट ट्रेबुलेशन को एक्सपीरियंस कर लिया था, इसीलिए वो अंदाजा लगा सकती थी कि अगला अटैक कितना स्ट्रांग होगा। साथ ही न केवल अटैक की पावर बढ़ी थी बल्कि इसकी जो स्पीड थी वो भी काफी फास्ट हो चुकी थी। इसीलिए ये जो ट्रेबुलेशन क्लाउड का थंडरबोल्ट होता है ये काफी जल्दी जियो जियो और उसके बीच के गैप को कवर कर रहा होता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि जियो जियो द्वारा यहाँ पे समन किया गया nine colour having swelling python का जो बॉडी होता है वो जैसे उस ट्रेबुलेशन के थंडरबोल्ट से जाकर टकराता है, नाइन छोटी छोटी लाइटों में बदलकर डिस्ट्रॉय हो जाता है। जिसके बाद बची हुई कुछ पावर के साथ ये सेकंड ट्रेबुलेशन थंडर उस जगह पर जाकर गिरती है जहां जियो जियो खड़ी हुई होती है। जो देखकर जियो जियो तुरंत ही तेजी से चिल्लाते हुए कहती है nine colour having swelling python. Jio Jio के चिल्लाते ही एक और nine colour having swelling python हवा में कंडेंस हो जाता है और जियो जियो की बॉडी से काफी ज्यादा ह्यूज क्वांटिटी में डूकी यूज हो जाती है। जिसके बाद जो हेवन स्वेलिंग पाइथन होता है सेकेंड ट्रेबुलेशन बोल्ट की तरफ दौड़ने लगता है और जियो जियो की फिगर पीछे की तरफ जाने लगती है। जियो जियो की फिगर पूरी स्पीड से पीछे हटते हुए दिखाई दे रही होती है और जिस समय जियो जियो की फिगर पीछे हटी होती है वो दोनों ही थंडर स्नेक और हैविंग स्वेलिंग पाइथन एक दूसरे से टकरा गए होते हैं और वहां पे ऐसा लगता है जैसे मानो दो मैग्नेट्स ने एक दूसरे को सोख लिया हो। ये एक दूसरे को मिटाने की पूरी कोशिश कर रहे होते हैं और लगभग दोनों की एनर्जी पांच मिनट तक टकराने के बाद धीमी एनर्जी के साथ अलग हो जाती है और दोनों ही गायब हो गए होते हैं। हालांकि nine colour having swelling python को गायब होता हुआ देखकर जियो जियो के चेहरे पर कोई इंप्रेशन नहीं होते, लेकिन उसकी काली आंखें एकदम सिकुड़ चुकी होती है। आखिरकार nine colour having swelling python Jio Jio द्वारा सीखी गई सबसे पावरफुल अटैकों में से एक है, लेकिन जियो जियो को उम्मीद नहीं थी कि उसका सबसे पावरफुल अटैक इस ट्रेबुलेशन के सामने इतना ज्यादा वीक महसूस करेगा और केवल सेकेंड ट्रेबुलेशन के बराबर ही होगा, जबकि यह सेवन ट्रेबुलेशन में से अभी केवल दो ही थे। साथ ही हर एक ट्रेबुलेशन की अटैक पावर स्ट्रांग होने वाली थी। साथ ही उसने ये जियो चैन को कहते हुए सुना था कि उसे इस ट्रेबुलेशन को पांच से ज्यादा बार हासिल करना है, आई I mean mean, अभी अगले पांच बार और हासिल करना है, तो क्या वो इसके पांच बार के अटैक को झेल पाएगी? जो जो अपने दिल में हल्का सा घबरा गई होती है।
वो पहले से ही इस अकेले दो थंडर से बचने में मुश्किल झेल रही थी। बाकी के पांच से बचने के लिए उसे आखिरकार क्या करना चाहिए? हालांकि जो जो यहाँ काफी उदास महसूस कर रही होती है, लेकिन उसी टाइम पे जो थंडर क्लाउड होता है वो अपने थर्ड थंडर बोल्ट को समन कर लेता है। ऐसा लग रहा था कि ये जो जो को सांस लेने का मौका नहीं देना चाहता। साथ ही जो तीसरा थंडर बोल्ट होता है ये पिछले दो के कंपैरिजन में काफी स्ट्रॉन्ग लग रहा था, जो एक तेज स्पीड के साथ पलक झपकते जियो जियो के सामने आ जाता है, जो देखकर जियो जियो तुरंत ही कहती है जियो क्लेन टैटू एक्टिवेट। और देखते ही देखते उसके फोरहेड पर एक पैटर्न दिखाई देता है और इस पैटर्न के साथ जियो जियो का कोई और अचानक ही बढ़ने लगता है और जियो जियो के मुंह से एक तेज आवाज आती है और nine colour having swelling python जो गायब हो गया था जो जियो के सामने अपीयर होता है, जिसके बाद जियो जियो तुरंत ही उसे चिल्लाती है ब्लास्ट। चिल्लाने के बाद हालांकि जो जो की जो फिगर थी तेजी से पीछे हट गई थी, लेकिन पलक झपकते ही वो सौ फीट पीछे हटी हुई होती और बिल्कुल नहीं रुकी होती, बल्कि कंटिन्यू पीछे की तरफ हट रही होती है। और उसी समय nine colour having swelling python में भी ब्लास्ट होता है और भयानक एनर्जी सीधा ही थर्ड थंडर बोल्ट की तरफ जाती है। Nine colour having swelling python के डिस्ट्रक्शन से अपीयर हुई जो एनर्जी होती है उसने एक तेज शॉक वैक्यूम क्रिएट किया होता है। साथ ही वहां एक ब्लैक होल अपीयर हो गया होता है जिसने इस ब्लास्ट की एनर्जी को सीधे ही अपने अंदर खींच लिया था। लेकिन इस ब्लास्ट से थंडर की जो पावर होती है वो कुछ हद तक इधर उधर स्प्रेड हो गई थी, जो देखकर जोयन काफी ज्यादा जो जो काफी हैरान होती है कि ये ट्रेबुलेशन क्लाउड कितने खतरनाक हैं। आसपास का जो डेजर्ट होता है वो भी इन दोनों टक्कर के शॉक वेव के कारण एकदम रेत से तरबतर हो गया होता है, चारों तरफ रेतें ही उड़ रही होती हैं। लेकिन लकीली जो जो रिलैक्स फील करती है कि वो पहले से ही तीन ट्रेबुलेशंस को झेल चुकी है। लेकिन जो जो अब इस टाइम पे ठीक महसूस नहीं कर रही थी, बल्कि वो थोड़ा सा इंजर्ड महसूस कर रही होती है। हालांकि ये केवल एक छोटी सी चोट है जो कि कोई बड़ी समस्या नहीं थी, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसकी बॉडी में फाइटिंग क्वी की जो एनर्जी थी उसे रिकवर करने के लिए वो एक हाई लेवल की पिल को निकालने के बाद सीधा ही उसे स्वैलो कर लेती है, जिससे उसकी चोटें भी तुरंत ही ठीक हो गई थी। जिसके बाद ट्रेबुलेशन थंडर एक के बाद एक गिरती रहती है, फोर्थ, फिफ्थ और ऐसे ही सेवेंथ थंडर क्लाउड भी आता है जो लगातार घूम रहे होते हैं। दोस्तों जो जो यहाँ पे काफी एम्बेरस तरीके से उससे बचने और डॉज करने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन वो वास्तव में इनसे डॉज नहीं कर सकती थी। हालांकि थर्ड से बचने के लिए उसने डिस्ट्रैक्शन टेक्निक का यूज किया था हैविंग सोलिंग पाइथन के अंदर और क्लेन पैटर्न को जोड़ दिया था, जिसके बाद तीन या चार nine colour having swelling python में ब्लास्ट करके जो जो बड़ी मुश्किल से सिक्स्थ ट्रेबुलेशन से बच पाती है। लेकिन इस टाइम पर सेवेंथ ट्रेबुलेशन एक्टिवेट हो चुका होता है। जो जियो को भी नहीं पता था कि क्या वो इस सेवेंथ क्लाउड से बच पाएगी या नहीं, क्योंकि उसने क्लाउड के अंदर जो ऑरा महसूस किया था वो पूरी तरीके से एक अलग ही लेवल का था। यहाँ तक कि जियो जियो भी काफी ज्यादा इंजर्ड और थकी हुई लग रही होती है। दूसरा जिस चीज का वो सामना कर रही थी वो legendary seven colour cloud tribulation था, जो दस हजार सालों में भी सबसे रेयर ट्रेबुलेशन था। तभी एक आवाज आती है, आप पहले ही छह से बच चुकी है, ये केवल आखिरी है, तो लापरवाह मत बनो और इस ट्रेबुलेशन की पावर पिछले छह की कंबाइंड पावर के बराबर होगी, इसीलिए इसे बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना।
जब उसने सुना होता है कि जियो चैन ने क्या कहा और आखिरी अटैक की पावर के बारे में, तो जियो जियो ऑब्वियसली अलर्ट हो गई थी। वो समझती थी कि यह कितना खतरनाक है। आखिरकार वो तो सीधा इसका प्रेशर महसूस कर रही थी, जो सिक्स ट्रेबुलेशन से दर्जनों गुना ज्यादा पावरफुल था। हालांकि जियो जियो को अभी अब पता चल गया होता है कि ये सेवन कलर क्लाउड ट्रेबुलेशन आखिरी ट्रेबुलेशन है जो उसके लाइफ डेथ और लक को डिसाइड करेगा। अगर वो जिंदा रहना चाहती है, अपने फादर के पास जाना चाहती है, उन्हें प्रोटेक्ट करना चाहती है, डुई की कॉन्टिनेंट को प्रोटेक्ट करना चाहती है और एक ग्रेट टैलेंटेड पर्सन बन के ग्रेट स्ट्रेंथ हासिल करना चाहती है, तो उसे इसे झेलना ही होगा। और अगर नहीं तो आज उसका किस्सा यहीं खत्म, सब कुछ यहीं खत्म। ना वो कभी अपने फादर को देख पाएगी, ना कभी मदर को। उसे ये बात अच्छी तरीके से पता थी, इसीलिए वो अपना सबसे बेस्ट करना चाहती थी। उसे पता था कि अगर इस बार वो फेल हुई तो बाकी के जो सिक्स अटेम्प्ट का एफर्ट था वो भी बर्बाद। इस डेजर्ट के अंदर हर जगह पर छोटे, बड़े और बहुत बड़े गड्ढे होते हैं। देखने पर ऐसा लग रहा था मानो किसी ने इस डेजर्ट को तोप से उड़ा दिया है और यह बेहद खतरनाक सीन दिखा रहा होता है। धीरे धीरे सभी की आंखें ऊपर जा रही थी, जहां पे सात कलर आसमान में बेहद वाइल्ड तरीके से ग्लो हो रहे थे। सफेद बादल खून की तरह लाल हो चुके थे और यहाँ पे हेवन और अर्थ के बीच में मौजूद जो एनर्जी होती है वो एकदम कैओसफुल हो चुकी होती है, जैसे मानो ये उबलता हुआ पानी हो। और इन क्लाउड के अंदर तैरते हुए एक ड्रैगन या कि कहें तो स्नेक को देखा जा सकता था, जो अपने आप में गुस्से के साथ जियो जियो को घूर रहा होता है। जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा होता है, ऐसा लग रहा होता है ये ट्रेबुलेशन का थंडरबोल्ट जो लास्ट है वो और डिस्ट्रक्टिव होता जा रहा है। और ब्लड रेड क्लाउड के नीचे ग्रीन कलर की बहुत सी कमजोर दिखने वाली एक लड़की होती है, जो चुपचाप इस चुनौती का सामना करने के लिए मुट्ठी को जकड़े हुए खड़ी हुई होती है। और पीछे से आवाज आती है, जियो जियो आप ये कर सकती हैं, आप ये कर सकती हैं, अगर आप इसे झेल जाती हैं तो आप होंगी लेजेंडरी सेवन कलर ट्रेबुलेशन से बचने वाली एक सुपर जीनियस पर्सन जो इस जनरेशन की लीडर हो सकती हैं। और तभी आप अपने फादर को खोजने के लिए, अपने मदर को खोजने के लिए उस अजीब से प्लेस में जा सकती हैं। यह सुनकर जियो जियो तुरंत ही कहती है, फादर, मदर, मेरी फैमिली। और अचानक ही जियो जियो के दिल में थोड़ा सा उम्मीद है और खुशी आ गई होती है। और इस ब्लडी क्लाउड के नीचे जो वो उदास होती है, उसकी आंखों में कमिटमेंट दिखाई देती है कि मरूंगी अगर मैं तो इतनी आसानी से तो ना मरूंगी, या तो तुझे तोड़ के मरूंगी या तुझे तोड़ दूंगी और नहीं मरूंगी। टाइम बीतने के साथ ही साथ ऐसा लग रहा था कि अब वो मोमेंट आ चुका है जहां ये ट्रेबुलेशन लास्ट अटैक करने वाला था, जिसके बाद हेवन और अर्थ की पावरफुल पावर पूरे डेजर्ट में फैल जाती है, मानो इस डेजर्ट को ही तबाह कर देना चाहती हो। इस प्रेशर में कोई भी सांस लेने में कैपेबल नहीं था। तभी जियो चैन कहते हैं, मिथ यही कहता है कि ये आखिरी अटैक जियो जियो को हाफ एम्परर बनने से रोकने के लिए पूरी कोशिश करेगा, आई मीन डाउडी बनने से रोकने के लिए पूरी कोशिश करेगा। और यही लाइफ और डेथ का ट्रेबुलेशन है, जिसमें काफी भयानक दबाव और पावर होनी चाहिए। और हेवन और अर्थ की पावर को महसूस करते हुए यहाँ पे मास्टर याओलाओ भी काफी ज्यादा लकी महसूस कर रहे होते हैं तो काफी अजीब भी, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर जियो जियो इस अटैक को झेलती है और सर्वाइव करती है तो ये एनर्जी जियो जियो की होगी, नहीं तो इस एनर्जी के अंदर जियो जियो तबाह होगी। सभी जो भी लोग इस अटैक को देख रहे होते हैं उनका चेहरा पहले से ही फीका और पीला पड़ चुका होता है। जिसके बाद हम देखते हैं आसमान के काले बादलों में आखिरी अटैक स्टार्ट हो गया था। इस अटैक की पावर इतनी स्ट्रांग थी कि ये एट स्टार डाउ सेंग लेवल के वॉरियर को तो केवल अपने फ्लैक्चुएशन से मारने के लिए काफी था। जियो जियो के चेहरे से पसीने की बूंदें टपक रही होती है। देखा जा सकता था कि अपने ठरकी की चिलगोजी और मास्टर की चेली यहाँ पे खड़ी होती है एकदम अकेली, बिल्कुल भी अच्छी कंडीशन में नहीं, जिसे देखकर तो मास्टर को भी थोड़ा सा उदास महसूस हो रहा होता है। जियो जियो भी यहाँ पे कहती है, क्या मैं सचमुच इतने खतरनाक प्रेशर और अटैक से बच पाऊंगी? सच कहें तो वो अपने दिल में ज्यादा कॉन्फिडेंट नहीं थी। जियो जियो तुरंत ही कहती, फिर भी चलो एक ट्राई करके देखते हैं। उसने अपने दांतों को जकड़ लिया होता है और हैंड प्रिंट साइन क्रिएट करते हुए उसने nine colour shield attack I mean shield defence activate कर लिया होता है। उसने अपनी पूरी की पूरी क्वी यूज कर ली होती है और अटैक और डिफेंस दोनों के साथ वो तैयार होती है। जियो जियो कभी भी हार ना मानने वाले इंटेंट को शो कर रही थी। तभी आसमान से आती है बूम की आवाज और लगभग तीन इंच की थंडर क्लाउड तेज स्पीड से जियो जियो के खोपड़े के ऊपर गिरती है। हालांकि यह आखिरी झटका था, ये उतना बड़ा नहीं था जितना फर्स्ट अटैक था। ये काफी छोटा और शार्प होता है, लेकिन इससे जो खतरा महसूस हो रहा था वो सभी अटैकों से कंबाइन अटैक से भी ज्यादा था। और इससे भी ज्यादा खतरनाक ये कि ये इतना ज्यादा तेज था कि कोई रिएक्ट कर भी पाता उससे पहले ही ये आपको हिट कर सकता था। यहाँ तक कि जियो जियो की पलक झपकने से पहले ही वो उसके सामने आ गया होता है। तभी जियो जियो तुरंत ही कहती है, एवरीथिंग here to distraction. एक ही समय पर जियो जियो के मुंह से एक खतरनाक दहाड़ निकलती है और नाइन कलर सील्ड से नाइन कलर साइन होने लगते हैं। साथ ही यहाँ पे जियो जियो की बॉडी बुरी तरीके से हिलने लगती है। साथ ही जियो जियो की जो सील्ड होती है एक nine colour having swelling python appear होते हुए उस पूरी की पूरी सील्ड के अंदर चला गया होता है और सील्ड में नाइन छोटे छोटे डॉट साइन हो रहे होते हैं। हालांकि जियो जियो को पता था कि अटैक कितना पावरफुल है और उसके सामने उसकी जो छोटी सी सील्ड है वो कितनी ज्यादा नाजुक, जो इस अटैक का सामना नहीं कर पाएगी। इसीलिए वो यहाँ पे अपने एक हाथ से सील्ड को क्रिएट करते हुए एक हाथ को हवा में एक मिस्टीरियस हैंड प्रिंट साइन के साथ हिला रही होती है और देखते ही देखते हवा में जो जियो की बॉडी कंडेंस बॉडी से निकलने वाली एनर्जी कंडेंस होकर हैविंग स्वेलिंग पाइथन को क्रिएट कर रही होती है। देखते ही देखते एक दो तीन चार, चार या पांच सेकंड के अंदर जैसे ये थंडर स्नेक जियो जियो के पास पहुंचता है, जियो जियो ने पहले से ही कम से कम सैकड़ों एनर्जी पाइथन कंडेंस करके रखे हुए होते हैं। हालांकि इससे जियो जियो का जो चेहरा होता है पूरा पीला हो गया होता है और जियो जियो की पूरी बॉडी कांप रही होती है। हालांकि उसने कुछ हाई लेवल की मेडिसिन ले रखी थी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि फिर भी उसकी जो एनर्जी थी वो अब पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है। और इतनी बड़ी बैटल और ट्रेबुलेशन के बाद उसकी बॉडी में काफी ज्यादा थकावट भी उसे महसूस हो रही है। लेकिन जियो जियो की आंखों का कमिटमेंट अभी भी नहीं हटा था। दोस्तों ये तीन इंच मोटा थंडर पाइथन जैसे ही हवा में जियो जियो के सिर के ऊपर दिखाई देता है, वो अपने भारी प्रेशर के साथ जियो जियो की शील्ड को तोड़ना शुरू कर देता है और इस टाइम पे जियो जियो के मुंह से खून की ड्रॉप्स निकलने लगती है। यहाँ ऐसा लग रहा था कि यह उसकी डेस्टिनी थी, या कि उसे मरना होगा या फिर उसे इस पेन को सहना होगा। हालांकि ये तीन इंच के थंडर स्नेक में सेवन कलरफुल स्केल होते हैं। साथ ही साथ आखिरी झटके में जो खतरा दिखाई दिया था या खतरनाक बादल, वो सबसे पावरफुल था। जो जो की खोपड़ी के झटके के साथ शील्ड के चटकने की आवाजें आने लगती हैं और स्पेस के क्रैक होने की। ऐसा लग रहा होता मानो डुइकी कॉन्टिनेंट के आखिरी लेयर को तोड़ने की कोशिश की जा रही हो। ये तीन इंच का मोटा थंडर स्नेक सैकड़ों हैविंग सोलिंग पाइथन के बॉडी से यानी कि एलुजनरी एनर्जी बॉडी से टकरा गया होता है और टकराने की आवाजें चहचहाने और ब्लास्ट की आवाज की तरह एकदम आने लगती है। इस धीमी आवाज को सुनने के बाद जियो जियो ने भी अपना सिर उठाया होता है और एनर्जी पाइथन को देखा होता है जो एक दूसरे से चिपके हुए थे, लेकिन ये थंडर ड्रैगन से टच होते ही ऐसे डिस्ट्रॉय हो रहे होते जैसे इनका कोई एग्जिस्टेंस ही ना हो। हालांकि फिर भी ये उसकी एनर्जी को तो थोड़ा थोड़ा कम करके डिस्ट्रॉय कर ही रहे होते हैं। हालांकि ये हैविंग सोलिंग पाइथन डिस्ट्रॉय हो रहे थे और अगर यहाँ पे जियो जियो ने पहले से ही काफी सारे क्रिएट नहीं किए होते तो आज उसका मरना तय होता। हालांकि फिलहाल अभी भी सिचुएशन को खतरनाक कहा जा सकता था। जियो जियो की फाइटिंग भी समाप्त हो गई थी और भले ही उसने लड़ने की क्विक को कवर करने के लिए हाई लेवल की पिल्ली हो, फिर भी वो काफी ज्यादा वीकनेस को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। वो तुरंत ही कहती, क्या मैं इस तरीके से हारने वाली हूँ? क्या मैं इस तरीके से मरने वाली हूँ? हालांकि तभी एक ब्लास्ट ने जियो जियो को दगा दिया होता है। तभी इस टाइम पे अचानक ही उसे एक आवाज सुनाई देती है जिसने उसे जगाया था। जियो जियो, क्या तुम भूल गई कि आपके फादर ने आपको क्या सिखाया? कभी भी हार मत मानिए, भले ही एक आखिरी उम्मीद हो, चाहे भले ही कैसी भी हालत, हार नहीं माननी है। उम्मीद हो या ना हो, हम उसे बनाएंगे, लेकिन अंत तक डटे रहना चाहिए। आसमान से बाहर आती हुई इस आवाज को सुनकर जो जो तुरंत ही कहती है, फादर। धीरे धीरे उसे ऐसा महसूस होता है जैसे ऊपर आसमान में उसने एक फिगर को धीरे धीरे कंडेंस होता हुआ देखा था जो उसके फादर की फिगर थी। वो तुरंत ही कहती है, फादर मैं गलत थी, मैं हार नहीं मानूंगी। और बड़बड़ाते हुए जियो जियो अपनी एंडिंग में जा चुकी डुई को घुमाने के लिए अपनी पूरी पावर लगा देती है। उसके मन में जब जियो यान की फिगर अभी अभी याद आई थी, जब वो हार मानने वाली थी, तो ऐसा लग रहा था मानो उसकी खोई हुई उम्मीद उसे वापस मिल गई हो। जिसके बाद जियो जियो अपने सिर को उठाकर देखती है तो उस थंडर ड्रैगन से टकराते हुए जियो जियो के लगभग ज्यादातर पाइथन डिस्ट्रॉय हो चुके होते हैं और केवल दर्जन भर ही बचे हुए होते हैं। जो देखकर जियो जियो तुरंत ही कहती है, चाहे कुछ भी हो, मैं हार नहीं मानूंगी।
भले ही अभी मेरी अंदर फाइटिंग क्वी की कमी है, लेकिन फिर भी नहीं, मैं अंत तक लड़ूंगी। और इसके तुरंत ही बाद जो जो के हाथ उसके चेस्ट पे आते हैं और धीरे धीरे मुड़ना शुरू हो जाते हैं। उसके चेस्ट से एक हल्की सी लाइट अपेयर होती है। जो जियो के फोरहेड पर जियो क्लेन का मार्क भी ब्राइट लाइट के साथ ग्लो होने लगता है। यहाँ पे न केवल जियो जियो एक हाई लेवल की कल्टीवेटर थी जो नाइन स्टार डाउडी लेवल के लेट स्टेज को क्रॉस कर चुकी थी, बल्कि वो एक एल्केमिस्ट भी होती है। मास्टर याओलाओ ने उसे भी जो यान की तरह ही ट्रेन किया था और उसे पिल रिफाइनिंग सिखाई थी, जिससे उसकी स्पिरिचुअल पावर भी काफी स्ट्रांग थी। यहाँ तक कि पंद्रह सालों की ट्रेनिंग में ही वो जियो जियो जो यान के कंपैरिजन में काफी ज्यादा हाई लेवल पर थी। यहाँ तक कि उसकी जो स्पिरिचुअल पावर है वो हेवन लेवल के हाई लेवल पर पहुंच चुकी है। हालांकि आधे कप के चाय के टाइम के अंदर ही बाकी के दर्जन भर पाइथन डिस्ट्रॉय हो गए होते हैं, लेकिन इसी टाइम पे जो जो की स्पिरिचुअल पावर एक स्ट्रॉन्ग फोर स्क्वायर सील में कंडेंस हो जाती है, जो गिरते हुए थंडर ड्रैगन की तरफ बढ़ जाती है। जैसे यह स्पिरिचुअल पावर स्पिरिचुअल पावर इस थंडर ड्रैगन के टच में आई होती है, थंडर ड्रैगन द्वारा लाए गए थंडर से यह इंजर्ड होने लगती है। जो जियो को अपनी बॉडी और सोल में नीडल्स चुभने जैसा पेन होने लगता है, लेकिन लड़की ने एक कदम भी पीछे नहीं हटाया होता। इस टाइम पे यह अब जो जियो पर डिपेंड करता था, अगर वो पीछे हटी तो कुछ भी नहीं, और अगर वो डटी रही तो शायद वो जीत जाए। यहाँ स्पिरिचुअल पावर से condense four spirit seal thunder dragon को रोकने की पूरी कोशिश कर रही होती है। जियो जियो के मुंह से खून की बहती हुई नदी अपेयर हो गई होती है और जियो जियो की चेस्ट पर एक कलरफुल लाइट ग्लो हो रही थी, जिसने जियो जियो की पूरी बॉडी को कवर करके रखा हुआ होता है। जिसके बाद जियो जियो बड़ी मुश्किल से अपने मुंह को ओपन करते हुए कहती है, nine colour having soiling python appear. और डुइकी कॉन्टिनेंट का एक ancient legendary beast nine colour having soiling python जिसे कहा जाता है, जो सरपेंट ट्राइब में और मेड्यूसा ट्राइब में एक एंसेस्टर ट्राइब में लेजेंडरी बीस्ट है। और काइलिन के बाद और काइलिन यानी कि मेड्यूसा के बाद जो उस ट्राइब को लीड करता है वो यहाँ पे धीरे धीरे सबके सामने अपीयर होता है। आखिरकार हैविंग सोलिंग पाइथन को मेड्यूसा ट्राइब में लीडर के तौर पर माना जाता है। हालांकि जोयान ने काइलिन को नाइन कलर के एक स्टोन के साथ मेडिसिन फेयर में उस स्टोन को देखा, उसे nine colour having soiling python बनने में मदद की थी, जहां काइलिन अपने एंसेस्टर्स की सोल को भी समन करने में कैपेबल थी। उस स्टोन का यूज करके वो अपने मेड्यूसा टाइप के न जाने कितने एंसेस्टर्स स्नेकों से जाकर मिली थी, जहां seven colour, eight colour, nine colour having soiling python थे। साथ ही जब जियो जियो बॉर्न हुई तो जियो जियो का जो ब्लड था वो डाउडी ब्लड था। साथ ही जियो जियो की बॉडी में भी नाइन कलर के चेंजेस आए, जो काइलिन के बॉडी में चेंजेस आने के कारण आए थे। और जियो जियो की बॉडी में भी nine colour having soiling python की सोल फ्यूज हो गई थी, इसीलिए यहाँ पे वो भी nine colour having soiling python को समन कर सकती है। लेकिन जियो जियो केवल एक्सट्रीम सिचुएशन में ही इसे यूज कर रही थी। जब वो इस टेबुलेशन का सामना करती है तो वो पीछे नहीं हटना चाहती थी, इसीलिए उसने अपनी आखिरी ताकत का यूज किया था और nine colour having soiling python की रियल बॉडी को अपेयर कर दिया था। इसके अपेयर होते ही एक एशियंट वाइल्ड ऑरा चारों तरफ फैल गया होता है, यहाँ तक कि मास्टर याओलाओ और बाकी के लोग भी इस औरे को महसूस करते हुए थोड़ा थोड़ा पीछे हट गए थे और एक ऐसी जगह पर पहुंच गए होते हैं जहां वो थोड़ा सा रिलैक्स फील कर सकते थे। यहाँ पे जियो जियो के nine colour having soiling python body में नाइन कलर ग्लो हो रहे होते हैं और ये nine colour having soiling python के सबसे स्ट्रॉन्ग पावर को शो करते हैं। हालांकि जियो जियो ने यहाँ पे हैविंग सोलिंग पाइथन को बुलाकर अपनी सोल को उसके साथ फ्यूज करके एक बहुत बड़ा रिस्क लिया था, ये कहा जा सकता है। और इसी टाइम पे टैगोर डेजर्ट के अंदर एक सरप्राइजिंग सीन शो होता है। जियो जियो द्वारा क्रिएट की गई फोर सील यहाँ पे धीरे धीरे पीछे हटते हुए डिस्ट्रॉय हो चुकी होती है। जियो जियो जब इसके टूटने की आवाज को सुनती है तो मास्टर याओला और बाकी के लोग वो भी इस आवाज को सुनते हैं और एकदम डर गए होते हैं। उन्होंने देखा होता है इस अटैक के टूटते ही आसपास का जो एरिया था स्पेस ब्रेक हो गया होता है। साथ ही इस अटैक के टूटने के इम्पैक्ट के कारण जियो जियो की जो स्पिरिचुअल पावर होती है वो भी इंजर्ड हो चुकी होती है और जियो जियो का चेहरा सफेद कागज की तरह होता है जिसके मुंह से गोल्डन ब्लड निकल रहा था। और शायद जियो जियो की बॉडी में लगी चोट के कारण ही था कि nine colour having soiling python जो एकदम यंग और हट्टा कट्टा स्ट्रॉन्ग दिख रहा होता है वो अचानक ही ढीला ढूला और थोड़ा सा इंजर्ड सा लगने लगता है। हालांकि nine colour having soiling python भी इंजर्ड हुआ था लेकिन उसे कोई ज्यादा इंजरी नहीं आई थी। हालांकि इस तीन इंच के थंडर स्नेक को पहले से ही सैकड़ों थंडर स्नेकों द्वारा रोका गया था, जिसके बाद जियो जियो की स्पिरिचुअल पावर के फोर एलिमेंटल सील द्वारा रोका गया था। लेकिन इस थंडर स्नेक की एनर्जी अभी भी काफी भयानक थी, लेकिन पहले के कंपैरिजन में इतनी ज्यादा नहीं। जियो जियो को यहाँ उम्मीद महसूस होती है। हालांकि मन में उसे चक्कर महसूस हो रहे होते हैं, लेकिन वो अपनी जीभ की नोक को काटकर गोल्डन ब्लड एसेंस को nine colour having soiling python के ऊपर फेंक देती है। लेकिन इस ब्लड एसेंस के कारण जियो जियो की जो स्पिरिट और बॉडी होती है बहुत वीक हो जाती है और वो लड़खड़ाते हुए कहती है, nine colour having soiling python जाओ। इतना सुनने के बाद nine colour having soiling python जो ब्लड एसेंस और एनर्जी के कारण एकदम हट्टा कट्टा इकट्ठा हो गया होता है, गुस्से में चिल्लाते हुए और अपनी जीभ को चाटते हुए थंडर क्लाउड की तरह, थंडर स्नेक की तरह बढ़ गया होता है। जैसे लग रहा था कि अभी अभी अपनी लगी बॉडी पर चोट का बदला लेने के लिए इस पूरे के पूरे थंडर स्नेक को ही स्वॉलो करना चाहता था। हालांकि मान लिया था कि इसका नाम स्वेलिंग पाइथन है, लेकिन थंडर क्लाउड को सच में स्वॉलो करके वो अपने आप को शो करना चाहता था कि हाँ मैं ही हैविंग स्वेलिंग पाइथन हूं, जिसे कहा जाता है कि वो हेवन को भी स्वैलो कर सकता है। इस छोटे से कुकुर मुत्ते नाती ऑफ कुत्ते ने मुझे इंजर्ड किया। जैसे यहाँ पे दोनों ही स्नेक एक दूसरे से टकराए हुए होते हैं। Nine colour having swallowing python ने अपनी बड़ी सी जीभ निकालकर कसकर इस थंडर स्नेक को जकड़ लिया होता है। दूसरी तरफ ये जो थंडर स्नेक होता है ये कंट्रोल होने के लिए कैपेबल ही नहीं लग रहा था। यह पूरी कोशिश कर रहा होता है इधर उधर भागने की और लेफ्ट राइट आगे पीछे ऊपर नीचे सभी जगह जाने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि सब कुछ बेकार था। यह हैविंग स्वेलिंग पाइथन सारी पेन और चोटों को सहते हुए हर कीमत पे इस स्नेक को तो खाना चाहता था। उसका कहना एक ही था कि भले मेरी जीभ टूट जाए, छोड़ूंगा नहीं तुझे। साथ ही जियो जियो के दो दो अटैकों को झेलने के बाद यानी हंड्रेड पाइथन सील और इसके बाद उसकी फोर एलिमेंटल सील, ये स्नेक अब उतना डरावना रह नहीं गया था। जिसके बाद हैविंग स्वेलिंग पाइथन इसे अंदर की तरफ खींच लेता है। हालांकि इसने काफी विरोध किया था, लेकिन हैविंग स्वेलिंग पाइथन इसकी ना सुनता भाई, बीड़ू लोग इसको जिंदा निकल गया। अगले दिन इसकी पोटी में हड्डी मिलेंगी अगर वो भी इसने पचा ना ली तो। इस थंडर स्नेक को स्वैलो करते के बाद वो जो थंडर स्नेक होता है गायब होता है। कई घंटों से चल रहा ये थंडर टेबुलेशन जो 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 के सिर के ऊपर होता है एक एक करके गायब हो गया होता है। जिसके बाद हम देखते हैं तबाह हो चुका डेजर्ट और यहाँ पे रेतों से निकली हुई चट्टानें यह बताने के लिए काफी थी कि यहाँ कितनी ज्यादा तबाही हुई होगी। दूसरा हैविंग स्वेलिंग पाइथन भी यहाँ पे अपनी जीभ को चाटते हुए जो जियो के सामने आ गया होता है और इसके बाद जो जियो की बॉडी में मेल्ट हो गया होता है, मानो जैसे उसकी बॉडी के साथ फ्यूज हो गया हो। जिसके बाद जियो जियो की जो बॉडी होती है पर्पल कलर की थंडर एनर्जी से भर जाती है, जो कि हैविंग स्वेलिंग पाइथन ने थंडर को स्वेलो करके हासिल की थी। अब यह एनर्जी क्योंकि वो पाइथन जियो जियो के साथ स्वेलो हो गया है, मतलब क्या कहते हैं, फ्यूज हो गया है, तो यह एनर्जी भी जियो जियो के साथ ही फ्यूज हो जाती है। और अगले ही पल जियो जियो जो अपनी पावर के एंडिंग पर होती है, इस थंडर के अंदर की पावर को महसूस करते हुए और अचानक एनर्जी के आ जाने से बेहोश हो गई होती है। हालांकि यहाँ पे यह टेबुलेशन एंड हो गया था और जियो जियो बेहोश हो गई थी, लेकिन एक बात तो क्लियर थी कि जब जियो जियो उठेगी वो अपने अंदर वर्ड्स को चेंज कर देने वाली पावर महसूस करेगी, ऐसी पावर जिसे शायद वो जानती भी नहीं थी। और ये देखकर कि जियो जियो ठीक है, मास्टर याओलाओ भी थोड़ा सा रिलैक्स फील करते हैं कि आखिरकार जियो जियो इस रेवोल्यूशन से बच गई और वो तेजी से दौड़ते हुए उस जगह पर जाते हैं जहाँ जियो जियो थी। तो चलो गाइस, इसी के साथ ये सीन यहीं पे एंड होता है और वीडियो भी यहीं पे एंड होता है। नेक्स्ट एपिसोड में डुकी कॉन्टिनेंट में वही एशियन टेल्टर दिखाया जाएगा, जहां पे ए जोंग और बेली मास्टर तांग नीचे की तरफ जा रहे थे कई महीने की खोजबीन के लिए। तो देखेंगे कि उन्हें क्या मिलता है नीचे। और अभी के लिए वीडियो यहीं एंड करेंगे। मेरा मेन मोटिव यही था कि जो जो का टेबुलेशन पास हो जाए और हो गया तो bye bye three family, good night, see you soon.